नमस्कार आप देख रहे हैं बिहार जारखंट का नमबर वन यूटूब चैनल लाइफ सिटीज और मैं हूँ आपके साथ साहे वली एक तरफ जहां बिहार में लू और भीशन गर्मी से लगतार लोग मर रहे हैं आकड़ा मौत का बढ़ता जा रहा है तो दूसरी तरफ बाढ़ से लोग परशान हैं हम बात कर रहे हैं बिहार के उन जीलों की जो बाढ़ का प्रभाव जहेल रहे हैं जिसमें मधुबनी, सुपॉल और मधेपूरा शामिल है दरसल ये जो है वो कोशी छेतर में जीले पढ़ते हैं और कोशी नदी का पानी अचानक बढ़ गया है उसका वाटर लेबल, उसका जलस्तर बढ़ गया है जिसके वज़े से 200 से अधिक गाउं में बाढ़ का खत्रा मरनाने लगा है कितने घर ऐसे हैं जो पानी के प्रकोप में आ चुके हैं उनके अंदर पानी जा चुका है और जो लोग हैं वहां से पलायन करने को मजबूर है आपको बता दे कि ये कोई नई बात नहीं है हर साल कोसी छेतर में सीमांचल के छेतर में बाढ़ से लोग प्रभावित होते हैं और सैकड़ों लोग की जाने इस बाढ़ से जाती हैं बिहार सरकार इस पर बनाने की बात करती है बिहार सरकार तटबंद बनाने की बात करती है लेकिन जमीनी हकीकत कुछ भी नहीं सामने आ पाता है कोशी अपना प्रभाव, कोशी अपना कहर, लगतार, सीमानचल के छेत्रों में बरपाती है हर साल दरसल ये पानी जो है वो नेपाल से आता है कोशी बराज से जब पानी छोड़ा जाता है तो जो निचले अस्तर पर बसे गाउं है, जो कोशी छेतर में आते हैं, कोशी नदी के इलाकों में आते हैं, वहाँ से कोशी नदी गुजरती है तो उन इलाकों में कोशी नदी का जो जलस्तर है, जो वाटर लेबल है, उसके बढ़ने से गाउं में पानी चला जाता है हर साल ये गहां उजडते हैं और हर साल ये फिर से बसते हैं लोग की मजबूरी है कि आखिर वो अपना घरबार छोड़ कर जाए कहां इस बीच एक तरफ जहां बिहार में गर्मी से मौत हो रही है कहीं पर ये उमीज जताए जा रही है कि थोड़ी सी बारिश हो जाती थोड़ पर नहीं आई है लेकिन अलर्ट जारी कर दिया गया है मदपूरा में अलर्ट जारी किया गया है मदुबनी में और सुपॉल में भी वहां पर जो लोग निचले अस्तर पर निचले इलाकों में रह रहे हैं जो गाउं हैं जो कोसी नदी के छेतर में आते हैं वहां के लोगो को उंचे अस्थान पर जाने का निर्देश दिया गया है रेस्क्यू भी काम जो है वो चालू है आपको बता दें कि बिहार का ये वो जिला है जो हर साल कोशी के प्रकौप से परभावित होते हैं यहां के लोग सरकार हर साल दावे करती है बाड़ को लेकर के करोडों रूपे खर्च किये जाते हैं, हर साल तटबंद बनाये जाते हैं, लेकिन तटबंद कोई काम नहीं आते, क्योंकि उनका कोई पर्मनेंट उपाय अभी तक नहीं किया गया है, कोसी की छेतर में जिस तरह से बाड़ अपना प्रकोप बरपाती है, पिछले साल भी आपने देखा होगा कि इस तरह से सैकडो गाउं जलमगन हो गए थे, वहाँ पर जो लोग थे, वो परशान थे, उनका जो जो उनका लिंक है, गाउं के जो लिंक है, ब्लॉक से, वहाँ के जिला प्रशासन के जो भी लिंक है, वो सब कुछ तूट जाता है, क्योंकि गाउं में जो सडके हैं, वो डूब जाया करती है, जलमगन हो जाया करती है, और वैसी हालात अभी सुपॉल मदेपूरा और मधुबनी में देखने को मिल रहा है, आप लाइफ सीटीज साथ बने रही है, हम आपको बिहार समय देश-दुनिया की तमाम खबरों से लगतार अपडेट अख रहे हैं, अगर अभी तक आपने हमारी यूटूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो सब्सक्राइब करें, फेल्जू पेज को लाइक करें, और विज्टार से खबरों को पढ़ने के लिए लाइफ सीटीज डॉट इन पर जाएं, धन्यव में झाल, प्योटूब चैनल, तो सब्सक्राइब करें